Rahul Gandhi बोले, केंद्र की गलत नीतियों के चलते चीन और पाकिस्तान साथ आए। अमेरिका ने इस बात का जवाब दिया है। कांग्रेस सांसद Rahul Gandhi ने बुधवार को संसद में केंद्र सरकार की जमकर आलोचना की। इस दौरान उन्होंने कहा, केंद्र की गलत नीतियों के चलते चीन और पाकिस्तान साथ आए। इस पर जब अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता नेड प्राइस से सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि इस तरह के बयान का समर्थन नहीं करते। दरअसल, Rahul Gandhi ने संसद में भारत सरकार की विदेश नीति की आलोचना करते हुए कहा था, आपकी नीति ने चीन और पाकिस्तान को एकजुट करने का काम किया है और ये सबसे बड़ी चुनौती भारत के सामने है। राहुल ने कहा था, चीन के पास एक क्लियर प्लान है और उसकी नींव डोकलाम और लद्दाख में रखी है। उन्होंने कहा कि कश्मीर पर सरकार ने गलत फैसला लिया है। इस सवाल के जवाब में नेड प्राइस ने कहा, मैं इसे पाकिस्तान और चीन पर छोड़ देता हूँ कि वो अपने रिश्ते के बारे में बात करें, लेकिन मैं निश्चित तौर पर इस तरह के बयान का समर्थन नहीं करूँगा। इसके बाद नेड प्राइस से पूछा गया कि आपको क्या लगता है पाकिस्तान चीन के साथ इतनी निकटता से क्यों काम कर रहा है? क्या आपको लगता है यूएस ने उन्हें अलग छोड़ दिया है? इस पर नेड प्राइस ने कहा, हमने दुनिया के सामने यही स्पष्ट किया है कि किसी भी देश को अमेरिका और चीन में किसी एक को चुनने की ज़रूरत नहीं है। जब अमेरिका के साथ संबंधों की बात आती है तो हमारा इरादा देशों को विकल्प प्रदान करने का रहता है। उन्होंने कहा, पाकिस्तान हमारा रणनीतिक साझेदार है, हमारे इस्लामाबाद सरकार से अहम रिश्ते हैं। ये एक ऐसा रिश्ता है जिसे हम विभिन्न मोर्चों पर तवज्जो देते हैं। बता दें कि Rahul Gandhi ने संसद में कहा था, आप खतरे से खेल रहे हैं, मेरी सलाह है कि रुक जाइए। राहुल ने चीन और पाकिस्तान के साथ सीमा विवाद को लेकर कहा, आप खतरे को हल्के में मत लीजिए। आप चीन और पाकिस्तान को साथ ला चुके हैं, मुझे कोई संदेह नहीं है कि चीन के पास स्पष्ट योजना है। इसकी बुनियाद डोकलाम और लद्दाख में रख दी गई है। ये देश के लिए बहुत बड़ा खतरा है। आपने जम्मू कश्मीर और विदेश नीति में बहुत बड़ी रणनीतिक गलतियाँ की हैं। आपने दो मोर्चों को एक मोर्चे में बदल दिया है। Rahul Gandhi ने कहा था, आप चीन को देखिए, वो कैसे हथियार खरीद रहा है। हमें खुद का बचाव करने की ज़रूरत है। ये देश के लिए अहम है कि आप हमें सुनिए। आप सोच रहे होंगे कि हम नहीं समझ रहे हैं, लेकिन हम जानते हैं। राहुल ने कहा, अगर कुछ भी होता है तो आप उसके लिए जिम्मेदार होंगे।